हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के इस वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे class 10th math का सिलेबस जो कि 2022 के लिए है। तो देखिए, इसमें सिलेबस तो आपको पता होगा कि टोटल 15 चैप्टर हमको मैथ में पढ़ना है, लेकिन कैसे किस तरीके से पढ़ना है ये आपको पता नहीं होगा। और जब कोई आदमी को कोई काम करने का तरीका पता चल जाता है तो वो काम आसानी से कर पाता है, और तरीका नहीं पता होता है तो ऐसा नहीं होता कि काम कर नहीं पाता, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो देखिए, आपको इसी के मध्य मैथ का सिलेबस आपको बताने आया हूँ, तो इस वीडियो में बने रहिए और देखिए पूरा अंत तक। अब देखिए, 15 चैप्टर आपको तो दिख रहा होगा, वास्तविक संख्या, बहुपद, दो चर वाले रैखिक समीकरण, द्विघात बहुपद, समांतर श्रेणी, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिकोणमिति का परिचय, त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग, त्रिभुज, वृत्त, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। अब बचता है सांख्यिकी और प्रायिकता। सभी मिलाकर कितना हो जाता है, 15। तो देखिए 15 तो चैप्टर है, लेकिन इसको हम बांटे हैं 6 प्रकार में, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में कैसे कैसे पूछता है कितना अंक का। देखिए, पहला में बहुपद, जिसको रियल नंबर कहते हैं, वो आपका एग्जाम में आएगा 10 अंक का। ऐसे मतलब बोर्ड बोला है कि 10 अंक का, लेकिन उससे अधिक ही अभी आ रहा है, 10 से प्लस ही मान के रखिएगा, ठीक है। और दूसरा में है बहुपद, दो चर वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण और समांतर श्रेणी। ये 4 चैप्टर को एक में रखे हैं। दूसरा में ये चारों मिलाकर आता है 20 अंक का, कम से कम 20 अंक का आएगा ही आएगा, और अभी तो उससे अधिक ही आएगा। अब तीसरा में देखिए निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति आपका एक अकेला चैप्टर है जो 10 अंक का पूछा जाएगा, तो इस पर थोड़ा सा फोकस ज़्यादा कीजिएगा। अब चौथा में है त्रिकोणमिति का परिचय और त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग। दोनों त्रिकोणमिति से संबंधित था तो इसको दोनों का, दोनों को एक ही में रख दिए। ये दोनों मिलाकर आपको 20 अंक का पूछा जाएगा, ठीक है। अब देखिए त्रिभुज, वृत्त और वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये चारों एक चैप्टर में हम मिला के रख दिए। ये चारों मिलाकर आपको 30 अंक का पूछा जाएगा, उससे अधिक ही अनुमान रखिए, 30 मतलब 50-60 लगभग पूछा जाएगा इससे। अब देखिए छठा में सांख्यिकी और प्रायिकता। सांख्यिकी और प्रायिकता के कहने को तो 10 नंबर, लेकिन मानिए 20-15 नंबर पूछ ही लेगा इससे। तो ये तो हो गया सिलेबस, लेकिन पैटर्न, एग्जाम पैटर्न अभी क्या चल रहा है ये तो आप लोग को पता नहीं है।
इतना पता होगा कि 50 परसेंट ऑब्जेक्टिव पूछा जा रहा है, 50 परसेंट सब्जेक्टिव। तो देखिए ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का क्या पैटर्न है वो भी हम पूरा बताएंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए इस वीडियो में। अगर आप तक अभी तक ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा।
पचास परसेंट आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा और पचास परसेंट सब्जेक्टिव रहेगा, जिसमें आपको सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपको पचास क्वेश्चन का ही आंसर देना है, ठीक है। सौ क्वेश्चन मतलब कि सौ मार्क्स का पूछा जाएगा, उसमें आपको पचास मार्क्स ही बनाना है, पचास मार्क्स इससे ऑब्जेक्टिव से आपको लेना है, ठीक है। सौ क्वेश्चन में किन्हीं पचास क्वेश्चनों को अपना मनपसंद से बनाइए और पचास मार्क्स अपना बना लीजिए। पचास मार्क्स इधर से हो गया क्योंकि पचास परसेंट है, क्योंकि ये टोटल मिला के सौ अंक आपका रहेगा, सौ अंक का रहता है, लेकिन आपका पूछा जाता है दो सौ अंकों का, ठीक है। दो सौ अंक का पूछा जाता है, जिसमें आपको सौ अंक लाना रहता है, ठीक है। अभी का पैटर्न यही चल रहा है। अब देखिए ऑब्जेक्टिव तो आप सब लोग समझ गए होंगे। अब देखिए पचास परसेंट सब्जेक्टिव रहता है। सब्जेक्टिव को भी दो भागों में बांटा है, सब्जेक्टिव को दो भागों में बांटा है। एक ठो है तो दो मार्क्स का पूछा जाएगा और एक पाँच मार्क्स का, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो लघु उत्तरीय जो दो मार्क्स का रहता है वो तीस क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि साठ मार्क्स का रहता है। तीस क्वेश्चन में आपको किन्हीं पंद्रह क्वेश्चन अपना पसंद से चुनिए और पंद्रह क्वेश्चन का जवाब दीजिए। पंद्रह क्वेश्चन और दो मार्क्स, तो तीस मार्क्स का आपको ये हो गया। साठ मार्क्स पूछा जाता है, उसमें तीस मार्क्स तो आप इधर से ले लीजिएगा, ठीक है। तीस में तीस आ ही जाएगा। अब देखिए पाँच मार्क्स का रहेगा कितना क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन। आठ क्वेश्चन तो आठ पच्चीस कितना हो जाता है, चालीस मार्क्स का। चालीस मार्क्स का आपका एक क्वेश्चन रहेगा दीर्घ, उसमें आपको किन्हीं चार क्वेश्चनों का जवाब देना है, ठीक है। और चार पच्चीस कितना हो जाता है, बीस मार्क्स आपको मिल जाएगा। चार क्वेश्चन का जवाब दीजिए और बीस मार्क्स इधर से ले लीजिए। तो इधर हो गया चालीस मार्क्स में आपको कितना लाना है, बीस मार्क्स। पचास परसेंट एकदम सीधा डिस्काउंट मिल रहा है सभी में, ठीक है। तो चालीस में से इधर बीस मार्क्स लाइए, तीस और बीस मिला के आपको टोटल हो गया सब्जेक्टिव में कितना, पचास। उम्मीद होगा कि पचास इधर ऑब्जेक्टिव में पचास में तो पचास में एक नंबर भी नहीं कटेगा, पचास में पचास लाना ही है। और इधर रहा, इधर भी पचास में पचास, तो आपको टारगेट लेके चलना है क्या, लक्ष्य आपको क्या बनाना है। आपका लक्ष्य रहेगा कि दो सौ अंक ऐसे तो पूछा जाता है, क्या आप दो सौ अंकों में से सौ अंक नहीं ला सकते हैं? तो आपका लक्ष्य यही रहेगा कि गणित में आपका सौ में से सौ दो हज़ार चौबीस में लाना है तो लाना है, ठीक है। आप ये टारगेट लेके चलिए, एक आध दो नंबर कम ना कमेगा तो कमेगा, अंठानवे पंचानवे संतानवे तो रहेगा ना, लेकिन चलिए अपना लक्ष्य बनाइए और लक्ष्य के प्रति अपना समर्पण भी दीजिए। सिर्फ लक्ष्य बनाने से कुछ नहीं होता है, ठीक है। आप ऐसे ही मान लीजिए कि हम सौ नंबर सौ में सौ लाएंगे और उसके प्रति मेहनत ही नहीं करेंगे, कोई चैप्टर ही नहीं बनाएंगे। तो देखिए अब सौ में सौ लाने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो पूरा चैप्टर बाय चैप्टर आपको पढ़ते जाना है, ठीक है। चुपचाप कुछ नहीं करना है, चैप्टर बाय चैप्टर सभी का सोल्यूशन करते जाना है। कौन सा बुक से, एन सी ई आर टी से, N C E R T book से आपको पूरा पहले चैप्टर बाय चैप्टर सोल्यूशन कर लेना है, सभी का चैप्टर बाय चैप्टर बना लेना है, पूरा कॉन्सेप्ट तैयार कर लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, जब कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगा तो आपको आता है क्वेश्चन बैंक, ठीक है। क्वेश्चन बैंक आप आता होगा जिसको प्रीवियस ईयर बोलते हैं, P Y Q, previous year question, उसको आपको लगाना है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाने से आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या पूछा। पी वाई क्यू लगाने से आपको पता चल जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से क्या, क्या पूछा जाएगा। और नहीं तो एन सी आर टी से बनाने के बाद आपको लग रहा है कि कोई सा और बुक बनाए तो आप स्टूडेंट फ्रेंड का के सी सिन्हा भी ले सकते हैं, ठीक है, स्टूडेंट फ्रेंड। नहीं तो भारती भवन भी आप भारती भवन भी बना सकते हैं ज़्यादा बेहतर के लिए, ठीक है। लेकिन एन सी आर टी ज़रूर बनाइएगा, एन सी आर टी ही पैटर्न पर बनाया गया किताब है, ये खुद एन सी आर टी ही है जिससे बोर्ड एग्जाम में आपको पूछा जाएगा। तो ये बना लीजिए, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लीजिए। और बाकी रहेगा ऑब्जेक्टिव, तो मेरे इस चैनल पर आपको ऑब्जेक्टिव भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा जब एग्जाम नज़दीक आएगा, दो चार महीना रहेगा ऑब्जेक्टिव का, तो चिंता ही मत करना है। ऑब्जेक्टिव कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सब्जेक्टिव पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, सब्जेक्टिव भी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और फिर मिलते हैं कोई नए विषय के सिलेबस के साथ। और इसका हम एक बात और बताना चाह रहे हैं कि एन सी आर टी जल्द ही हमारे चैनल पर सभी चैप्टर बाय चैप्टर अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ बेसिक से पूरा तैयारी कराया जाएगा। तो बहुत जल्द ही ये भी शुरू हो ही जाएगा। तो अगर आप करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुंच पाए और सभी इसका लाभ उठा सके। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अच्छे से रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।